साल 2022 खत्म हो चुका है और साल 2022 की विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी में क्या उपलब्धियां रही हैं science and technology में, उन्हें हम लोग एक एक करके देख लेते हैं। और याद रखिए, सभी जो भी उपलब्धियां हैं आपके एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहेंगी और इनसे आपकी परीक्षाओं में क्वेश्चंस भी पूछे जाएंगे, चाहे आप लोग सिविल सर्विस की तैयारी कर रहे हो या स्टेट PCS की, या आप देखते हैं कि तमाम वनडे एग्जाम भी होते रहते हैं। एक बार भारत को देख लीजिए। आप सभी जानते हैं कि 15 अगस्त 1947 को हमें आज़ादी मिली थी और इसीलिए आप देखते हैं कि हर साल 15 अगस्त को आप लोग स्वतंत्रता दिवस मनाते हैं। और पड़ोसियों में देखें तो पाकिस्तान पहले हमारा ही हिस्सा हुआ करता था, ये पाकिस्तान है, ये आप देखिए अफगानिस्तान है। अफगानिस्तान से केवल हमारे लद्दाख वाले हिस्से की सीमा लगती है जो पाकिस्तान कब्जा किए बैठा हुआ है। और ये चाइना है, नेपाल है, भूटान है, बांग्लादेश है और म्यांमार है। जलीय सीमा देखें तो आप देखें हमारा पड़ोसी श्रीलंका है और श्रीलंका से हमारे सांस्कृतिक संबंध भी मिलते जुलते हैं। और आप देखेंगे मन्नार की खाड़ी, पाक जलडमरू आपको भारत और श्रीलंका के बीच देखने को मिलेगी। चलिए अब हम लोग उपलब्धियों को देख लेते हैं। हवाना सिंड्रोम। साल की शुरुआत में हवाना सिंड्रोम नामक एक बीमारी आसाम चर्चा में रही थी और दरअसल अमेरिकी खुफिया एजेंसी का एक अधिकारी भारत आया था जो बीमार पड़ गया था, तो डॉक्टरों ने अंदेशा जताया था कि उसे हवाना सिंड्रोम हो गया है। और दरअसल साल 2016 में क्यूबा की राजधानी हवाना में तैनात यूएसए के राजनयिकों और अन्य कर्मचारियों ने अजीब सी आवाजें सुनाई देने और शारीरिक संवेदनाओं के साथ के बाद इस बीमारी को महसूस किया था। और इस बीमारी के लक्षणों में मिचली, तेज सिर दर्द, थकान, चक्कर आना, नींद की समस्या आदि शामिल है। इस बीमारी के लक्षण आप लोग कह सकते हैं कि ये है और इसे ही हवाना सिंड्रोम कहा जाने लगा। और डॉक्टर और वैज्ञानिक इसकी वजहों का पता लगाने में जुटे हैं, लेकिन किसी ठोस नतीजे पर नहीं पहुंच सक पाए हैं। और पिछले साल अमेरिकी राष्ट्रीय विज्ञान अकादमी की एक रिपोर्ट में हवाना सिंड्रोम का संभावी कारण निर्देशित माइक्रोवेव विकिरण को बताया गया था, लेकिन कुछ विशेषज्ञ अभी भी इससे अलग मत जता रहे हैं और बहरहाल मामला अभी भी और अधिक शोध का विषय बना हुआ है। शोध होगा उसके बाद मालूम चलेगा कि आखिर क्या परेशानी है, ये क्या काहे से होती है, कैसे होती है। कवच तकनीक ये क्या है? बीते साल मार्च महीने में Railway की कवच तकनीकी का ट्रायल किया गया था और बाद में इस तकनीक को सर्वाधिक व्यस्त रेल मार्गों पर लगाने की मंजूरी दे दी गई है। और इस तकनीक के पीछे का उद्देश्य ट्रेनों की टक्कर को रोकना है। आप देखते हैं कि खासकर ठंड के समय जो आप देखते होंगे कोहरा पड़ता है, उसमें आपस में टकरा जाती है। कई बार इस तरह की खबरें आती हैं, तो उन्हीं को रोकने के लिए और जिससे जान माल की हानि कम की जा सकेगी। और कवच भारतीय Railway द्वारा विकसित स्वचालित ट्रेन टक्कर रोधी प्रणाली है। ये एक स्वदेशी रूप से विकसित प्रणाली है जो ट्रेनों के बीच टकराव को रोकती है और इसे train collision avoidance system TCAS के नाम से भी जाना जाता है। और कवच प्रणाली स्टेशन मास्टर और लोको पायलट को आपात स्थिति के दौरान एक दूसरे के साथ प्रभावी ढंग से संवाद करने की व्यवस्था भी प्रदान करती है। और इसके माध्यम से कवच प्रणाली स्वचालित रूप से ब्रेक लगाने में सक्षम भी होगी। अच्छी पहल है। 5G तकनीक, और आप जी मोबाइल जनरेशन की बात हो रही है, दुनिया भर में 5G की बात होने लगी है, 6G की बात होने लगी है, हम लोग 5G में बात आ रहे हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 1 अक्टूबर 2022 को नई दिल्ली में इंडिया मोबाइल कांग्रेस के छठे एडिशन में आधिकारिक तौर पर भारत में 5G को लॉन्च किया है। और आपको बता दूं कि समय के साथ टेलीकॉम या वायरलेस इंडस्ट्री अपने इंफ्रास्ट्रक्चर में सुधार करती रहती है। और पहले 2G था, उससे पहले 1G था, फिर 3G आया, फिर 4G आया, अब बात चल रही है 5G की। और यह तकनीक एक तरह से नेटवर्क को अपग्रेड करने की प्रक्रिया होती है। पहले आप देखते हैं कि आप लोग साइकिल से चलते थे, बैलगाड़ी से चलते थे, फिर आपने देखा है कि बसें चलने लगी, फिर आपने देखा है हर किसी के पास कार होने लगी, फिर और VIP car होने लगी, जिसमें सबसे बड़ा अंतर स्पीड का होता है। और 5G में अधिकतम स्पीड आप देखेंगे 1000 MB पर सेकंड हो सकती है, जबकि 5G में ये स्पीड 2000 कितना 20,000, माफ करिए 20,000 MB पर सेकंड तक जा सकती है। और स्पेक्ट्रम में जितनी ज़्यादा फ्रिक्वेंसी होती है नेटवर्क सेवा उतनी ही तेज़ी से होता है। और इस तकनीक से प्रौद्योगिकी क्षेत्र में एक नए युग की शुरुआत होने की उम्मीद भी है। ग्रीन हाइड्रोजन पॉलिसी, भारत सरकार ने फरवरी 2022 में ग्रीन हाइड्रोजन पॉलिसी, हरित हाइड्रोजन नीति की घोषणा की है। और आपको बता दूं हाइड्रोजन को भविष्य का ईंधन भी कहा जाता है। इससे आप देखिए पर्यावरण को नुकसान भी कम होता है। इस नीति के तहत 2030 तक 50 लाख टन ग्रीन हाइड्रोजन उत्पादन करने का लक्ष्य निर्धारित किया गया है। और आप देखेंगे कि हाइड्रोजन उत्पादन के लिए कम कार्बन उत्सर्जन वाली तकनीकों के उपयोग को बढ़ावा दिया जाएगा। और आपको बता दूं कि हाइड्रोजन ईंधन ऑक्सीजन के साथ जलने पर शून्य उत्सर्जन करता है और हाइड्रोजन ईंधन के उपयोग से उत्सर्जित होने वाला एकमात्र उप उत्पाद पानी होता है और इसलिए ईंधन 100% स्वच्छ माना जाता है। इससे कार्बन भी उत्सर्जन नहीं होगा। इसका उपयोग ईंधन सेलों, आंतरिक दहन इंजनों में किया जा सकता है। और खास बात यह है कि यह ब्रह्मांड में पाए जाने वाला सबसे प्रचुर तत्व है। सूर्य और अन्य तारे व्यापक रूप से हाइड्रोजन से निर्मित होते हैं। हमारे यहाँ आप देखिए कारें तो चलने ही लगी हैं। हमारे जो सड़क परिवहन मंत्री हैं उनके पास है कार।
हालांकि हमें यह भी ध्यान देना होगा कि ईंधन के रूप में और उद्योगों में हाइड्रोजन के व्यावसायिक उपयोग के लिए हाइड्रोजन के उत्पादन, भंडारण और परिवहन मांग और निर्माण के लिए अनुसंधान और विकास में भारी निवेश की जरूरत पड़ेगी। अब देखिए नई तकनीक है तो उस पर निवेश तो करना ही पड़ेगा, उसमें खोज आप देखिए और अनुसंधान तो करना ही पड़ेगा। एक आपने लंपी स्किन डिजीज के बारे में सुना होगा, ये क्या है? ये आप देखेंगे बीते साल भारत के कुछ राज्यों में मवेशियों में गांठदार त्वचा रोग यानी लंपी स्किन डिजीज के संक्रमण के मामले सामने आए थे। रोग ज्यादातर मामले राजस्थान और गुजरात से थे और लंपी वायरस के कैप्रीपॉक्स फैमिली का वायरस है, इसे जरूर याद रखिएगा। और गॉट पॉक्स और सिफ पॉक्स की तरह ही मवेशियों में लंपी स्किन डिजीज के नाम से बीमारी फैलाता है। और ये बीमारी काटने वाली मक्खियों, मच्छरों, जू और दूसरे दाने और पानी से फैलता है। यह एक संक्रामक बीमारी है जो संक्रमित जानवर के सीधे संपर्क में आने से दूसरे जानवर को भी हो जाता है। और राहत की बात यह है कि ये रोग पशुओं से इंसानों में नहीं फैलता है, यानी यह एक जूनोटिक बीमारी नहीं है। और इस बीमारी के लक्षण की बात करें तो इसमें जानवरों के शरीर का तापमान काफ़ी बढ़ जाता है, उन्हें भूख नहीं लगती और उनके पूरे शरीर पर जगह जगह गांठें बन जाती हैं और बहुत सारे पशुओं की डेथ भी हुई है, आप लोगों ने सुना होगा। राजस्थान देखें तो राजस्थान है, जयपुर इसकी राजधानी, इसकी सीमा पाकिस्तान से लगती है। राज्यों में पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और गुजरात से। गुजरात की बात करें तो गांधीनगर इसकी राजधानी, इसकी सीमा अंतर्राष्ट्रीय सीमा पाकिस्तान से लगती है। राज्यों में राजस्थान, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र है। ठीक है, तो यही सबसे पहले ये सुनने में आई थी। भारत का पहला लिथियम सेल मैन्युफैक्चरिंग प्लांट, ये सितंबर 2022 में भारत का पहला lithium cell manufacturing plant Andhra Pradesh के तिरुपति में बनाया गया और इस प्लांट की रोजाना की क्षमता 270 मेगावाट की है और यह 10 एम्पियर प्रति घंटे की क्षमता वाले 20,000 सेल का उत्पादन कर सकता है और यह क्षमता भारत की मौजूदा जरूरत का करीब 60% है। और इन सेल का इस्तेमाल पावर Bank में होता है और अन्य इलेक्ट्रॉनिक आइटम जैसे मोबाइल फोन, ईयरफोन और स्मार्ट वॉच के सेल भी यहाँ तैयार किए जाएंगे। भारत अभी चीन, दक्षिण कोरिया, वियतनाम और हांगकांग से लिथियम आयन सेल आयात करता है, हम लोग खरीदते हैं। और इस प्लांट के बनने से आयात में कमी आ गई, हमें खरीदना कम पड़ेगा। जब हमारे देश में बनेगा तो कहाँ को खरीदेंगे हम लोग। आंध्र प्रदेश की राजधानी अमरावती है, इसकी सीमा उड़ीसा, छत्तीसगढ़, तेलंगाना, कर्नाटक, तमिलनाडु से लगती है। भाषाई आधार पर गठित होने वाला पहला राज्य है आपका आंध्र प्रदेश, ये भी याद रखिएगा। फ्लेक्स फ्यूल, ये क्या है फ्लेक्स फ्यूल? तो भारत सरकार आजकल वाहन निर्माताओं पर फ्लेक्स फ्यूल से चलने वाले वाहनों को बनाने के लिए जोर दे रही है और इससे तीन फायदे होंगे। सबसे पहला ये कि फ्लेक्स फ्यूल से वायु प्रदूषण कम होगा। दूसरा, फ्लेक्स फ्यूल मौजूदा ईंधन यानी पेट्रोल और डीजल की कीमत के मुकाबले सस्ते दाम पर मिलेगा। और तीसरा, इससे कच्चे तेल के आयात में कमी भी आएगी, क्योंकि हम लोग देखते हैं कि आत्मनिर्भर नहीं है, हम लोग आयात करते हैं, खाड़ी देशों से हम लोग खरीदते हैं तेल।
और बता दें कि जब पेट्रोल में एथेनॉल, गैसोलीन और मेथेन या मेथनॉल को मिलाकर नया ईंधन बनाया जाता है तो इसी को आप लोग फ्लेक्स फ्यूल कहते हैं। इसको अल्कोहल बेस फ्यूल भी कहा जाता है। इसे बनाने में गन्ने, मक्के, दूसरे एग्री वेस्ट उत्पादों का उपयोग प्रयोग किया जाता है। अब आप देखें भारत प्रमुख गन्ना उत्पादक देश भी है, इसलिए ऐसे ईंधन को बड़े स्तर पर बनाने में सामग्री की परेशानी भी नहीं आएगी। और इस बात के चलते फ्लेक्स फ्यूल को भविष्य के एक विकल्प के रूप में भी देखा जा रहा है। आगे आप देखेंगे कि ह्यूमन पेपिलोमा वायरस ये CERVAVAC साल 2022 में सर्वाइकल कैंसर के इलाज के लिए वैज्ञानिक रूप से बनाई गई भारत की पहली HPV vaccine का काम पूरा हो गया है। और गर्भाशय ग्रीवा का कैंसर यानी कि सर्वाइकल कैंसर तब होता है जब गर्भाशय ग्रीवा प्रवेश द्वार के स्तर में कोशिकाएं असामान्य रूप से विकसित होने लगती हैं और ये निचली गर्भाशय की गर्दन या संकीर्ण हिस्सा होता है। इसे आम बोलचाल की भाषा में बच्चेदानी का कैंसर कहते हैं। और वैसे तो आमतौर पर सर्वाइकल कैंसर केवल महिलाओं में होता है, लेकिन ये पुरुषों को भी हो सकता है। यह बीमारी होने पर जननांग में संक्रमण हो जाता है और अगर समय पर उसकी पहचान हो गई तो उसका इलाज किया जा सकता है, लेकिन देर होने पर या फिर आप देखेंगे कि संक्रमण फैलने पर इससे मौत भी हो सकती है। और सर्वाइकल कैंसर के लगभग सभी मामले ह्यूमन पेपिलोमा वायरस की वजह से होते हैं। ये वायरस जरूर याद रखिएगा, ये आम वायरस है जो एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में संभोग के दौरान फैल सकता है। और सर्वाइकल कैंसर के मामले में दुनिया भर में भारत का 5वां स्थान है। अगली विज्ञान से जुड़ी घटना है रॉकेट री एंट्री। ये दिसंबर 2022 में आप देखेंगे आउटर स्पेस इंस्टीट्यूट ने एक खुला पत्र विकसित किया। इस पत्र या पात्र पर 140 से अधिक विशेषज्ञों और गणमान्य व्यक्तियों ने हस्ताक्षर किए हैं। और दरअसल इससे विभिन्न राष्ट्रों, बहुपक्षीय संस्थानों से रॉकेट के अनकंट्रोल्ड री एंट्री को प्रतिबंधित करने का आह्वान भी किया है। और जब किसी उपग्रह को पृथ्वी की कक्षा में प्रक्षेपित किया जाता है तो ज़्यादातर रॉकेट पृथ्वी की कक्षा में पहुंचने से पहले अपने सारे पुर्जे अलग कर देते हैं और ऑर्बिट में केवल पेलोड ही प्रवेश करता है। अब जो पुर्जे रॉकेट से अलग होते हैं वो वापस पृथ्वी पर आने लगते हैं और इनसे ज़्यादातर तो रॉकेट के छोटे छोटे टुकड़े होते हैं और पृथ्वी के वायुमंडल में पहुंचने से पहले ही जलकर राख हो जाते हैं। लेकिन कुछ बड़े टुकड़े होते हैं जो पृथ्वी पर आप वापस आकर गिरते हैं और ये निश्चित नहीं होता है कि टुकड़े पृथ्वी के धरातल पर कहाँ गिरेंगे। ये टुकड़े अपने भार और हवा की गति और पर्टिकुलर कोण के आधार पर पृथ्वी की सतह से टकराते हैं, जिसे हम अनियंत्रित प्रवेश यानी अनकंट्रोल्ड रीएंट्री कहते हैं।
और ज़्यादातर ये टुकड़े समुद्र या महासागरों में ही गिरते हैं, लेकिन कभी कभी ये बिना मार्गदर्शन के ऐसी जगहों पर गिर जाते हैं जहां जान माल की हानि भी होती है। और इसलिए इस खुले पत्र पर OSI ने विभिन्न देशों से हस्ताक्षर करवाए, जिससे सभी अंतरिक्ष एजेंसी रॉकेट के टुकड़ों के पुनः प्रवेश को नियंत्रित करें, उनके टुकड़े किसी सुरक्षित जगह पर गिरें और जिससे जान माल को कम हानि हो सके, नुकसान हो सके। हमारी अंतरिक्ष एजेंसी इसरो है, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन। 15 अगस्त 1969 में इसकी स्थापना हुई थी बेंगलोर में, कर्नाटक में आपको हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। देखिए बेंगलोर कर्नाटक इसकी राजधानी है, कर्नाटक की राजधानी है बेंगलोर। इसकी सीमा गोवा, महाराष्ट्र, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, केरल से लगती है। ठीक है। Stem cell transplant, stem cell transplant की तकनीक पिछले कुछ सालों से लगातार चर्चा में है और बीते साल भी यह सुर्खियों में रहा। दरअसल अमेरिका में HIV पीड़ित एक महिला को स्टेम सेल ट्रांसप्लांट के माध्यम से ठीक किया गया। अभी तक HIV को लाइलाज माना जाता था, लेकिन इसके बाद से एड्स के उपचार को लेकर वैज्ञानिकों में एक उम्मीद जगी है। दरअसल स्टेम कोशिका या मूल कोशिका ऐसी कोशिकाएं होती हैं जिनसे शरीर के किसी भी अंग को विकसित करने की क्षमता होती है और इसके साथ ही ये शरीर की दूसरी कोशिकाओं के रूप में भी खुद को ढाल सकती हैं। वैज्ञानिकों के अनुसार इन कोशिकाओं को शरीर के किसी भी कोशिका की मरम्मत के लिए प्रयोग किया जा सकता है और कोशिकाओं की बीमारियों के इलाज के लिए इन्हें लैब में विकसित किया जा सकता है। और ये कोशिकाएं बोन मेरो, चर्बी, ब्लड, डेंटल पल्प इत्यादि चीज़ों में पाए जाते हैं और जिसे आप देखेंगे कि निकाल कर डैमेज एरिया वाले सेल्स की जगह ट्रांसप्लांट कर दिया जाता है। इसे ही स्टेम सेल क्या कहते हैं, ट्रांसप्लांट कहते हैं। चलिए, या एड्स की बात हुई है, HIV virus के बारे में आप लोग पढ़ते होंगे, सुने भी होंगे और इसके बारे में पढ़ते रहा भी करिएगा। इसे आप लोग क्या कहते हैं, ह्यूमन इम्यूनो डिफिशिएंसी वायरस HIV। और लेंटी वायरस की दो प्रजातियों जो मनुष्यों को संक्रमित करती है उनमें से एक है। एड्स की बात करें तो एक्वायर्ड इम्यूनो डिफिशिएंसी सिंड्रोम का कारण बनते हैं, ठीक है। आप देखिए एड्स दिवस कब मनाया जाता है ये आप लोग बताइएगा नीचे, ठीक है। आगे देखेंगे स्टारलिंक सैटेलाइट, ये क्या है? ये आप देखेंगे कि अक्सर आसमान में चमकती हुई रेलगाड़ी की तरह दिखने वाली Starlink satellite space X company द्वारा लॉन्च किए गए सैटेलाइटों का एक ग्रुप होता है। इसके द्वारा विश्व के 40 देशों को इंटरनेट की सुविधा दी जा रही है। रूस से युद्ध के दौरान यूक्रेन ने भी स्पेस एक्स की इस सुविधा का फायदा उठाया। स्टारलिंक दुनिया भर में high speed low latency broadband internet प्रदान करता है और इसे सैटेलाइट के माध्यम से ऐसी जगह पर भी इंटरनेट की सेवा प्रदान करने का दावा किया जा रहा है जो पृथ्वी के किसी ऐसे छोर पर है जहां फाइबर इंटरनेट नहीं पहुंच सकता है। तो सही बात है। आप देखिए आयरन बैटरी और इलेक्ट्रॉनिक वाहन दुर्घटना, चलिए ये भी देख लीजिए, इससे भी बहुत खबरें आ रही हैं। तो बीते साल भारत में कई इलेक्ट्रॉनिक वाहन आग से दुर्घटनाग्रस्त हो गए, जिसके चलते कई लोगों की मृत्यु भी हुई। मामले का संज्ञान लेते हुए केंद्र सरकार ने इलेक्ट्रॉनिक वाहनों में आग से होने वाली दुर्घटना की जांच के लिए एक पैनल गठित किया है। और दरअसल हुआ ये कि ग्लोबल वार्मिंग के चलते इलेक्ट्रिक वाहन बनाने पर लगातार जोर दिया जा रहा है और साथ ही पिछले एक दशक में लिथियम आयन बैटरी बनाने की लागत में भी कमी आई है और इस कारण इलेक्ट्रिक वाहन बाजार में बढ़ रहे हैं। हालांकि ली आयन बैटरी को उचित मानकों के अनुसार बनने में एक वर्ष से अधिक का समय लगता है और चलन के चक्कर में वाहन और बैटरी बनाने वाली कंपनियों ने सारे मानकों को ताक पर रख दिया है और इसके चलते इलेक्ट्रॉनिक वाहन दुर्घटनाग्रस्त हो रहे हैं। इस तरह की घटनाएं आ रही हैं। ब्लैक होल के बारे में सुनते रहते हैं। मई 2022 में वैज्ञानिकों ने पहली बार आकाशगंगा के केंद्र में स्थित ब्लैक होल की तस्वीर जारी की। इस ब्लैक होल का नाम सैजिटेरियस ए है, जो हमारे सूरज के द्रव्यमान से 40 लाख गुना बड़ा है। और ब्लैक होल की बात करें तो यह ब्रह्मांड का वह अधिकार क्षेत्र है जहां गुरुत्वाकर्षण बल का खिंचाव इतना मजबूत होता है कि यह प्रकाश को भी अवशोषित कर लेता है। और आप लोग कहते रहते हैं ना कि बहुत सारे जहाज इसमें चले गए, लोगों को अपनी तरफ खींच लेता है। इस तरह की खबरें आप लोग पढ़ते रहते होंगे। एमपॉक्स ये क्या है? इसका साल की शुरुआत में जब मंकी पॉक्स बीमारी का प्रकोप बढ़ा तो कई जगहों पर इसके लिए नस्लवादी और आपत्तिजनक भाषा का इस्तेमाल किया गया, जिसकी वजह से विश्व स्वास्थ्य संगठन ने मंकी पॉक्स का नाम बदलकर एमपॉक्स कर दिया। मंकी पॉक्स का एक दुर्लभ वायरल जोनोटिक बीमारी है जिसमें चेचक के समान लक्षण प्रदर्शित होते हैं। मंकी पॉक्स के कारण होने वाले बुखार, अस्वस्थता और सिरदर्द आमतौर पर चिकन पॉक्स के संक्रमण की तुलना में अधिक गंभीर होता है। रोग के प्रारंभिक चरण में मंकी पॉक्स के कारण लिम्फ ग्रंथि यानी आपके गले के दोनों ओर सूजन आ जाती है और चेहरे, हथेलियां, तलवों, आंखों, मुंह, गले, जांघ और जननांग जैसे जगहों पर दाने या छाले भी हो जाते हैं। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। और WHO की बात करें, देखिए एक और बात आप लोगों को बता दूं, इस तरह के राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय जो संगठन है उनके बारे में आप लोग जरूर याद रखिएगा। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन 7 अप्रैल 1948 में इसकी स्थापना हुई थी। जेनेवा स्विट्जरलैंड में इसका हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। 7 अप्रैल को आप लोग विश्व स्वास्थ्य दिवस भी मनाते हैं। भारत का पहला जैव डाटा सेंटर ये क्या है? ये आप देखेंगे जैव प्रौद्योगिकी विभाग के सहयोग से क्षेत्रीय जैव प्रौद्योगिकी केंद्र फरीदाबाद में इंडियन बायोलॉजिकल डाटा सेंटर की स्थापना की गई। यह भारत का पहला जैव डाटा सेंटर है। देश में इसके पहले life science data store centre न होने के कारण यूरोप, अमेरिका जैसे देशों पर निर्भर रहना पड़ता था। 100 करोड़ की लागत से बनाए गए इस लाइफ साइंस डाटा सेंटर के पास 4 पेटाबाइट तक स्टोरेज रखने की क्षमता है और ये उच्च क्षमता वाले सुपर कंप्यूटिंग सुविधा ब्रह्मा से लैस है। और इस सेंटर के जरिए आने वाले समय में कोरोना जैसी बीमारियों की पहचान और रिसर्च में मदद भी मिलेगी।
भारत का पहला निजी रॉकेट विक्रम एस, इसे भी देख लीजिए। तो आप देखेंगे कि नवंबर 2022 देश की पहली प्राइवेट स्पेस कंपनी अंतरिक्ष स्टार्टअप स्काईरूट एरोस्पेस का रॉकेट विक्रम एस सफलतापूर्वक लॉन्च किया गया है। इसे लॉन्च करने में भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन ने भी मदद की है। इस मिशन का नाम प्रारंभ रखा गया है। विक्रम एस रॉकेट ने श्री हरिकोटा में इसरो के सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से उड़ान भरी है और विक्रम एस ठोस ईंधन वाले प्रणोदन, अत्याधुनिक एवियोनिक्स और सभी कार्बन फाइबर कोर संरचना द्वारा संचालित है। रॉकेट का नाम विक्रम एस प्रसिद्ध भारतीय वैज्ञानिक और इसरो के संस्थापक डॉक्टर विक्रम साराभाई के नाम पर रखा गया है। आगे है आप देखेंगे दुनिया का पहला क्लोन आर्कटिक वुल्फ, ये क्या है? ये आप देखेंगे कि आर्कटिक वृक या आर्कटिक भेड़िया को श्वेत वृक और ध्रुवीय वृक भी कहा जाता है। इसका वैज्ञानिक नाम कैनिस लूपस आर्कटोस है। अभी वर्तमान में आर्कटिक भेड़िया विलुप्त होने की कगार पर हैं। इसे बचाने के लिए तमाम कोशिशें की जा रही हैं। इसी क्रम में पिछले साल चीन ने पहली बार आर्कटिक भेड़ियों की क्लोनिंग करके नया भेड़िया पैदा किया था। इस आर्कटिक भेड़िए का जन्म 10 जून 2022 को हुआ था। इसका नाम माया रखा गया। यह दुनिया में अपनी तरह का पहला मामला है। इसे बनाने के लिए डोनर सेल कनाडा की एक मादा आर्कटिक भेड़िए की त्वचा से लिया गया था। इसके बाद अंडे को एक मादा कुतिया से लिया गया था। फिर इसे एक बीगल ब्रीड की कुतिया के गर्भ में सरोगेट कराया गया था। क्लोन यानी कि ज्यों का त्यों, एक तरह से फोटोकॉपी ही आप लोग कहिए, हमारी आपकी भी क्लोनिंग बन सकती है। विश्व की पहली इंट्रानेजल वैक्सीन साल 2022 में भारत की बायोटेक्नोलॉजी कंपनी भारत बायोटेक ने कोविड-19 की नई वैक्सीन इनकोवैक को लॉन्च किया है। इस वैक्सीन को केंद्रीय औषधि मानक नियंत्रण संगठन ने मंजूरी दी है। यह दुनिया का पहला इंट्रानेजल टीका है जिसे प्राइमरी सीरीज और बूस्टर खुराक दोनों के लिए मंजूरी मिल गई है। यह एक एडिनो वायरस वेक्टर वैक्सीन है, नाक से ली जाने वाली। और कोरोना महामारी ने आपने देखा है कितने लोगों की जान ले ली है। नोबेल पुरस्कार, तो नोबेल पुरस्कार पर भी आप लोग देखते हैं कि एक कब 1901 में जो अल्फ्रेड नोबेल थे ना, उन्हीं की याद में ये नोबेल पुरस्कार दिए जाते हैं। तो लेकिन अर्थव्यवस्था का नोबेल पुरस्कार आप देखेंगे 1968 में शुरू हुआ था, पहली बार 1969 में दिया गया था। स्वीडन के स्वांते पाबो को चिकित्सा के क्षेत्र में नई खोज के लिए चिकित्सा के नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। उन्हें यह पुरस्कार मानवों के विलुप्त पूर्वज और मानव विकास की अनुवांशिकी जीनोम से जुड़ी खोजों के लिए दिया गया है। भौतिकी के लिए नोबेल पुरस्कार पाने वाले वैज्ञानिकों में हैं Alain Aspect, John F Clauser और एंटोन जिलिंगर। तीनों वैज्ञानिकों को क्वांटम मैकेनिक्स के क्षेत्र में कार्य करने के लिए पुरस्कार दिया गया है। और रसायन में दिया जाने वाला नोबेल पुरस्कार इस बार संयुक्त राज्य अमेरिका के कैरोलिन बर्टोजी और बैरी शार्पलेस और डेनमार्क के मोर्टन मेल्डाल को प्रदान किया गया है। यानी यह पुरस्कार क्लिक केमिस्ट्री और बायो आर्थोगोनल केमिस्ट्री के विकास के लिए दिया गया है।
तो ये कुछ महत्वपूर्ण घटनाएं थी science and technology से जुड़ी हुई जो 2022 में घटी हैं। इन्हें एक से दो बार देख लीजिएगा आप लोग, अगर क्वेश्चंस आएंगे आपकी परीक्षाओं में तो आप लोग आंसर भी दे दीजिएगा उनका, ठीक है।